Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question no. 6। तो यहाँ पर question 6 है, if A B C is equal to 1 so that 1 upon 1 plus a plus b to the power minus 1 plus 1 upon 1 plus b plus c to the power minus 1 plus 1 upon 1 plus c plus a to the power minus 1 is equal to 1। तो हम कैसे प्रूव करेंगे इसको? तो यहाँ पे प्रूव करने का जो तरीका है वो है कि हम लेफ्ट हैंड साइड ले लेंगे और उसको सॉल्व करते करते, और जब सॉल्व करेंगे इसको लेफ्ट हैंड साइड को तो A B C is equal to 1 जो दिया हुआ है इसका यूज करके करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये कंडीशन जो दिया हुआ है कहीं ना कहीं तो इस्तेमाल होगा ना, तो इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे इसी में आपकी बुद्धिमानी है। आपको ये जानना पड़ेगा कि कैसे इसका इस्तेमाल कहाँ पे करेंगे और क्यों करेंगे, ये भी जानना होगा। चलिए तो पहले हम ले लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड। सो यहाँ पर मैंने लिख लिया question L H S, and अब क्या करेंगे, यहाँ पर तो B to the power minus one है और C to the power minus one है यहाँ पर, और यहाँ है A to the power minus one. तो पहले इनको हमें रेसिप्रोकल करना होगा। मीन्स हम जानते हैं कि ए टू the power यदि माइनस वन रहेगा तो ये हो जाता है वन अपान ए, मीन्स यहाँ पे पॉजिटिव हो जाता है, और बी टू दी पावर यदि माइनस रहेगा तो ये रेसिप्रोकल हो जाता है और वन अपन बी हो जाता है। Similarly C to the power minus one रहेगा तो वन अपन सी हो जाएगा, ठीक है, ये हमें पता है, ठीक है, पहले से। और हम इसको लिख लेते हैं फिर से यहाँ पर, जो भी यहाँ पे मैंने यहाँ पे किया है, तो हो जाएगा हमारा वन अपान ओके। तो मैंने one upon B, one upon C, one upon A लिख लिया है। अब क्या करना होगा, हमें एलसीएम लेना होगा। लेकिन एलसीएम लेने से पहले हम यहाँ बताना चाहते हैं आपको कि क्यों हम एलसीएम अभी नहीं लेंगे, कुछ हम यहाँ पर चेंज करेंगे। पहले A B C equal to one जो दिया हुआ है इसका यूज करके हम कुछ करना चाहते हैं। देखिए यहाँ पर ए बी वेरिएबल है, यहाँ पर बी सी वेरिएबल है और यहाँ पर सी ए वेरिएबल है, तो मतलब कि तीनों का अलग अलग डिनोमिनेटर आएगा। यदि तीनों का अलग अलग डिनोमिनेटर आता है तो इसको सॉल्व करके वन लाना ये अपने आप में बहुत ही बड़ी मुसीबत हो जाएगी। तो करना क्या पड़ेगा कि वन अपन बी और ए, मतलब ये ए बी का वेरिएबल है, मतलब यहाँ डिनोमिनेटर में, और इस डिनोमिनेटर में बी सी है, तो यहाँ पर कुछ ऐसा किया जा सकता है क्या कि सी को कन्वर्ट करके हम ए में कन्वर्ट कर दें, है कि नहीं। मतलब कि सी को हम नहीं चाहते यहाँ पर, और यहाँ भी हम सी को नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि ए बी के फॉर्म में यहाँ भी आ जाए, यहाँ भी आ जाए, और यहाँ पे तो है ही ऑलरेडी। तो करना क्या होगा कि यहाँ पे जो कंडीशन दिया हुआ है इसी का यूज़ करना है, और यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है कि A B C is equal to one. तो यहाँ पर आप निकाल सकते हैं कि देखिए यदि आप सी को चेंज करना चाहते हैं वन अपन सी को, तो यहाँ पर सी को यदि राइट साइड में भेजेंगे तो मिलेगा आपको A B is equal to one upon C. Okay, तो ये आपको एक फार्मूला मिल गया जो यहाँ पर यूज कर सकते हैं इस कंडीशन के अनुसार। और सी की वैल्यू यहाँ पर निकाल सकते हैं, it implies, यहाँ से देखिए सी की वैल्यू यदि हम यही रखते हैं सी की वैल्यू, तो और ए बी को भेज देते हैं राइट हैंड साइड में, तो ये डिवाइड में चला जाएगा और वन अपन हो जाएगा ए बी, ठीक है। तो ये दो फार्मूलों का यूज करके जो हमने डिराइव किया है A B C equal to one, जो कंडीशन दिया हुआ है शुरू शुरू में, इसी के यूज से यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो वन अपान ये हो जाएगा one plus A plus one upon B plus, देखिए यहाँ पर वैल्यू रखना स्टार्ट करेंगे तो one upon one plus B की वैल्यू तो वैसी रहेगा, plus one upon C, one upon C की वैल्यू रखेंगे ए बी, यहाँ हो जाएगा ए बी प्लस यहाँ भी वही करेंगे तो one upon one plus C की वैल्यू रखेंगे, सी की वैल्यू है वन अपान ए बी, तो यहाँ रख देंगे one upon A B plus one upon A. अब करना क्या है कि यहाँ पर एलसीएम लेकर के सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम नीचे ले लेंगे एलसीएम वन अपान वन कर लेंगे, ए अपान वन कर लेंगे, या तो वन अपान बी है ही। यहाँ तो कुछ करना नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी ये सॉल्व हो चुका है। और यहाँ पर करना होगा वन अपान वन और यहाँ पर लेना पड़ेगा एलसीएम। तो यहाँ पर एलसीएम क्या होगा, तो हम पहले वन अपान और यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे इसका वन वन बी का एलसीएम होगा बी, देखिए बी से मल्टीप्लाई करेंगे B into one into one मतलब बी ही आएगा, और वन से डिवाइड करेंगे बी में तो बी आएगा, बी इंटू वन करेंगे ऊपर न्यूमरेटर में तो बी ही आएगा, प्लस वन से डिवाइड करेंगे बी में तो बी बी आएगा और ए में मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा ए बी प्लस बी से डिवाइड करेंगे बी में तो वन मिलेगा, वन इंटू वन वन मिलेगा, ठीक है, इतना हो गया। प्लस अब ये एग्जैक्टली वैसे ही उतार लेंगे, कोई दिक्कत। प्लस यहाँ पर एलसीएम क्या लेंगे, तो यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे ए बी। देखिए वन ए वन और ए बी और ए का जो एलसीएम होगा वो क्या होगा, वन से डिवाइड करेंगे ए बी में तो मिलेगा वन, सॉरी ए बी मिलेगा और ए बी मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे तो ए बी मिल जाएगा। प्लस ए बी से डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा और वन यहाँ पे आ जाएगा। प्लस ए से डिवाइड करेंगे तो बी मिलेगा, बी इंटू वन करेंगे बी मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है कि बी को ट्रांसपोज करके ऊपर ले जाना है, मतलब बी यहाँ पर आ जाएगा और ए बी भी यहाँ पे आ जाएगा। क्यों आएगा, क्योंकि अब मतलब जब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका रेसिप्रोकल लेना ही पड़ता है। रेसिप्रोकल लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली बी ऊपर चला जाएगा। तो ये हम कर लेते हैं बी अपान जो तीनों के जो डिनोमिनेटर्स हैं, मतलब B plus A B plus one, और यहाँ देखिए B plus A B plus one, और यहाँ भी देखिए B plus A B plus one, मतलब कि तीन ही टर्म्स हैं, बस उन्हीं को इधर उधर करके लिखा गया है, दैट्स it, okay. मतलब कि तीनों के तीनों एग्जैक्टली इक्वल हैं, मतलब कि जो इन तीनों का एलसीएम होगा, यदि हम एलसीएम लेते हैं, तीनों का जो एलसीएम होगा वो होगा one plus B plus A B, मतलब जो ये होगा वही एलसीएम होगा। तो हमने यहाँ पर एलसीएम ले लिया। अब यहाँ देखिए यदि इसे डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा, वन से बी में मल्टीप्लाई करेंगे बी ही मिलेगा, प्लस इसे डिवाइड करेंगे तो वही मिलेगा और वन मिलेगा यहाँ पर, प्लस इसे डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी मिल जाएगा। मतलब फाइनली ऊपर जो मिला है वो एग्जैक्टली इक्वल है नीचे वाले के, क्योंकि देखिए यहाँ बी यहाँ भी है तो ए बी यहाँ भी है, वन यहाँ है, वन यहाँ है, ए बी है, ए बी है, मीन्स दोनों को हम कैसे आउट कर सकते हैं और दोनों की वैल्यू जो है क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। और यही तो लाना था हमें, okay. And this is equal to R H S. यहाँ लिख सकते हैं कि hence.
यदि कोई डाउट होता है अभी भी तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और यदि आप नए सब्सक्राइबर हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि तभी आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन जा सकता है। और मैं आपके साथ क्लास ट्वेल्थ तक रहने वाला हूँ। क्लास ट्वेल्थ क्या मतलब आईआईटी लेवल का भी, मतलब मैं यहाँ पर सारे बुक्स को सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। जितने भी हमारे क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक जो बुक्स हैं, स्टैंडर्ड बुक्स और एन सी आर टीज़, उन सबको मैं सॉल्व कर रहा हूँ। तो आपके साथ मेरे ख्याल से यदि आप नाइन्थ पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल ही आपके साथ रहने वाला हूँ मैं। Thank you so much, bye.